नमस्ते, Jnry Kitchen में आपका स्वागत है। और आज मैं लाई हूँ आपके लिए जोधपुर के प्रसिद्ध लड्डू जो गणेश चतुर्थी पर स्पेशली बनाए जाते हैं वहाँ पर, और इसको आप मोदक लड्डू भी कह सकते हैं। और ये लड्डू बेसन से नहीं, मैदे से बनते हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं। अगर आपने इसको एक बार खा लिया तो आपको बार बार मन करेगा इसको बना के खाने का। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम बूंदी के लिए जो बैटर बनाना है उसकी तैयारी कर लेते हैं। तो हमने एक बर्तन ले लिया जिसमें हमने लिया है एक कप मैदा यानी ऑल पर्पज़ फ्लावर। और अब ले रहे हैं हम पहले एक कप दूध लेंगे, उसके बाद में आधा कप दूध बाद में और लेंगे और उससे इस बैटर को बनाएंगे हम। तो हम जो मिल्क यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं वो बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर पर रखा हुआ मिल्क है। आपको इसमें बॉयल या उबला हुआ दूध नहीं यूज़ करना है। अगर वो आपने इसमें डाल दिया तो आपका जो बैटर है वो ऑलरेडी पहले से कुक हो जाएगा। इसलिए आप कच्चा पक्का जैसा भी हो वैसा दूध इसमें यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। और थोड़ा थोड़ा मिक्स करते हुए इस तरह से बैटर को आपको बनाना है ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना बने। और अगर उसके बाद में भी अगर लम्स बन जाते हैं तो आप इसको छन्नी से छान लें ताकि हमारे पास एकदम स्मूथ बैटर मिल सके हमको बूंदी के लिए। तो हमने यहाँ पर एक कप मिल्क यूज़ कर लिया है और आधा कप मिल्क और यूज़ करेंगे इसको बैटर को अच्छे से पतला और स्मूथ बनाने के लिए, क्योंकि अभी ये थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है। तो हमारा बूंदी का बैटर कुछ इस तरीके का होना चाहिए। हमने इसमें मैदा यूज़ किया है तो ये धीरे धीरे और थोड़ा सा गाढ़ा होता जाएगा। और ये देखिए, अगर आपको लगता है इसमें लम्स है तो इस तरह से छन्नी से छान लेंगे तो हमको एकदम स्मूथ बैटर मिल जाएगा। अब हम इसमें डाल देंगे वन पिंच के लगभग बेकिंग सोडा और इसको अच्छे से मिला लेंगे, फेंट लेंगे और इसको रख देंगे पाँच से दस मिनट रेस्ट करने के लिए। और आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। तो बूंदी को बनाने के लिए हमारे पास घर में जो भी अवेलेबल हो इस तरीके के आप वो ले सकते हैं। आप तो आपके पास इसमें से कोई भी हो आप उससे बूंदी बना सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो हम शुगर सिरप की तैयारी कर लेते हैं यानी चाशनी की लड्डू के लिए। तो हमने यहाँ पर एक बर्तन ले लिया जिसमें ले डाल दिया हमने एक कप पानी और उसमें डाल रहे हैं उसी नाप से एक कप शुगर। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो सारी नाप से जाएगी और इसको अच्छे से मिक्स करके धीमी आंच पे पाँच से दस मिनट के लिए पकाएंगे। एक तार की चाशनी हमको बनानी है और जब शुगर अच्छे से मिक्स हो जाए पानी के साथ में तब उसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून के लगभग इलायची पाउडर और इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। इलायची का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और धीरे धीरे आंच पे जब आपकी चाशनी बन जाए एक तार की तो गैस को आप बंद कर दें।
यह हम बूंदी को फ्राई करने के लिए घी यूज़ कर रहे हैं। आप घी या ऑयल कुछ भी यूज़ कर सकते हैं।
और इस तरीके का आपको खुला बर्तन लेना है जिसमें आप बूंदी को आसानी से बना सकें। तो आपके स्टैंड पे आपका बैटर और बूंदी के लिए जिसमें आप डालेंगे जाली, वो सब आप पहले से तैयार रखें ताकि आपका टाइम ख़राब ना हो बीच में बूंदी बनाते समय। और यहाँ से आपको बिल्कुल स्पीड तेज़ रखनी है, बिल्कुल भी रुकना नहीं है कि आपने थोड़ा सा भी रुके तो आपकी बूंदी जल सकती है। और इस तरीके से झारे को ऊपर रखते हुए थोड़ा सा, और बहुत ज़्यादा ना तो ऊपर रखना है और बहुत ज़्यादा ना तो नीचे रखना है, और इस तरह से आपको बूंदी को निकालना है। ये देखिए, पहले आंच को आपको तेज़ रखना पड़ेगा ताकि बूंदी अंदर जाते ही ऊपर की तरह प्रेशर से फ्राई होना शुरू हो जाए। और उसके बाद में जब आप बूंदी डाल दें तो आंच को आपको धीमे कर देना है ताकि आपकी बूंदी जले ना, क्योंकि ये मैदे से बनती है तो बहुत जल्दी जलना शुरू हो जाती है, यानी डार्क होना शुरू हो जाती है। तो आपको इसका बात का ध्यान रखना है कि बैटर आपको कम यूज़ करना है और ताकि आप बूंदी को अच्छे से संभाल सकें। ये देखिए, आप जितना भी स्पीड से करेंगे उसके बाद में भी थोड़ी सी बूंदी आपकी डार्क हो ही जाती है। और ये देखिए, आपको मैं बता रही हूँ किस तरीके से आपको सारी चीज़ें स्टैंड पे तैयार रखनी है और थोड़ी थोड़ी करके बैटर यूज़ करते हुए बूंदी बनानी है आपको इस तरीके से। आप टेंशन नहीं लगे अगर कोई बूंदी आपकी बड़ी बन भी जाती है तो चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब आप बूंदी निकाल लेंगे बाहर, उसके बाद में थोड़ी सी वो क्रिस्प हो जाएगी, तब आप उसको हाथ से अलग कर सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से आपकी परफेक्ट बूंदी बनेगी। और इसको अच्छे से जैसे ही बूंदी निकाल लें आप आंच धीमे करके और फटाफट से इसको झारे से इस तरीके से जो हमने जाली रखी है उसके नीचे एक प्लेट रख दी है हमने, ताकि जो जाली है उससे जो एक्स्ट्रा घी है वो अलग निकल जाए, क्योंकि हम जितनी स्पीड से इसको बूंदी को निकालते हैं थोड़ा बहुत घी बूंदी के साथ आ ही जाता है एक्स्ट्रा। तो मैं आपको ये दो प्रोसेस दो से तीन बार करके बता रही हूँ कि किस तरीके से आपकी बूंदी बनके तैयार होगी। ये देखिए, हमने इस बाउल के अंदर ये जाली रखी हुई है और उसके अंदर बूंदी डाल रहे हैं ताकि जो भी एक्स्ट्रा घी है वो नीचे की तरफ निकल सके। तो हमारी बूंदी तैयार है। और ये देखिए, जो एक्स्ट्रा घी है इसमें बाहर निकल गया सारा और हमारी बूंदी बनके तैयार है। और ये देखिए, जो मैंने आपको कहा था कि अगर आपकी बूंदी थोड़ी सी चिपकी चिपकी बन जाए तो आप उसको बाद में इस तरीके से अलग कर सकते हैं फ्राई होने के बाद में। तो हमारी बूंदी तैयार है। अब हमारा शुगर सिरप भी तैयार है। अब इसमें हम डाल के इसको पाँच से दस मिनट के लिए भीगने के लिए छोड़ देंगे ताकि हमारी जो भी बूंदी सारी वो अच्छे से शुगर सिरप को पी ले और नरम हो जाए। तो अच्छे से मिक्स करके हल्के हाथों से इसको पाँच से दस मिनट के लिए ढक के रख देंगे।
पाँच से दस मिनट हो गए हैं, बूंदी ने अच्छे से शुगर सिरप पी लिया है, ये देखिए, और बहुत ही जूसी हो गई है बूंदी। तो अब हम इसको वापस से वही वाली छन्नी जो हमने पहले काम में ली थी घी को अलग करने के लिए, अब वही छन्नी लेंगे काम में और इसके ऊपर ये जो भी सारी बूंदी है चाशनी वाली वो डाल देंगे, ताकि जो भी इसके अंदर एक्स्ट्रा शुगर सिरप है वो भी निकल जाए। जितना हमको चाहिए उतना ही बूंदी में रहे, नहीं तो क्या होगा जब हम लड्डू बनाएंगे तो हाथों में शुगर सिरप आता रहेगा और हमारे लड्डू अच्छे से बनेंगे नहीं। तो ये देखिए इस तरीके से दो से तीन मिनट के लिए छोड़ दे ताकि एक्स्ट्रा शुगर सिरप नीचे निकल जाए। ये देखिए, और अब हम इसको एक अलग प्लेट में ले लेंगे। तो हमारे पास में हमारी बूंदी तैयार है। और अब इसमें डाल रहे हैं हम थोड़े से खरबूजे के बीज, थोड़ी सी बादाम और थोड़ी सी पिस्ता, जिनको हमने बारीक बारीक कट कर लिया है। तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप डालना चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो इसके बिना भी आप ये लड्डू बना सकते हैं। लेकिन इनके डालने से लड्डू का टेस्ट और बढ़ जाता है। और हम गणेश चतुर्थी पे बना रहे हैं स्पेशली भगवान जी की भोग के लिए, तो ये तो डालना बनते हैं ड्राई फ्रूट्स। और ये देखिए हमारी बूंदी बहुत ही अच्छी से रस गई है, मतलब चाशनी पी ली है और एक एक दाने में बहुत ही अच्छी शाइनिंग है और बहुत ही अच्छी जूसी है। ये देखिए मैं आपको प्रेस करके बताती हूँ बूंदी को। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और लड्डू बनाने से पहले एक बार थोड़े से हाथों में पानी लगा लें और जिस भी साइज़ के आपको लड्डू बनाने हैं उस साइज़ की कोई स्पून ले ले या कुछ भी ले ले, नाप ले ले और उस साइज़ से आप लड्डू बना लें। तो आपको जैसे छोटे बड़े साइज़ के लड्डू चाहिए आप वैसे शेप दे के ये लड्डू बना लें। ये देखिए बहुत ही आराम से हमारे लड्डू बन गए हैं। तो एक लड्डू बन गया, मैं आपको दूसरा लड्डू भी बना के बताती हूँ। तो इस तरीके से आपके बहुत ही परफेक्ट लड्डू बनेंगे। और ये देखिए हाथ में बिल्कुल भी चाशनी या घी नहीं आ रहा है, क्योंकि हमने जो भी एक्स्ट्रा था चाशनी और घी वो निकाल दिया था। और ये देखिए इतनी बूंदी में हमारे ये आठ लड्डू बने हैं एक कप मैदे से। और हमने इसको ऊपर से ड्राई रोज़ पेटल से और पिस्ता से सजाया है। आप इसके ऊपर चांदी का वर्क लगा सकते हैं, जैसे चाहे आप इसको डेकोरेट कर सकते हैं। तो ये हमारे लड्डू बनके तैयार है, जोधपुर के प्रसिद्ध लड्डू वाइट बूंदी के। तो आपको Jnry Kitchen की ये वाइट बूंदी के लड्डू की रेसिपी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और चैनल पे पहली बार आए तो बेल बटन अवश्य दबाएं ताकि आपको आने वाले नोटिफिकेशन टाइम में मिल सके। और आगे भी आप क्या रेसिपी देखना चाहते हैं वो कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्ते।